नमस्कार दोस्तों, जय श्री राम, जय सीता राम, जय जय हनुमान, जय बागेश्वर, धाम सरकार आपका स्वागत है प्राचीन ग्यान यूटुब चैनल पर दोस्तों, धन तेरस के दिन तुलसी के पौधे में बांध देना, यह एक चीज हजार गुना होगा धन में वृद्ध, इसके बिना तुलसी का पौधा अधूरा होता है तो इस वीडियो को अपने फाइदे के लिए पूरा जरूर देखना दोस्तों, उससे पहले हम धन तेरस के शुभ मुहूर्द के बारे में जान लेते हैं हर साल कार्तिक माह कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथी को धन तेरस मनाया जाता है पंचांग के अनुसार इस साल 10 नवंबर 2023 को दोपहर 12 बचकर 35 मिनट से धन तेरस की शुरूात होगी और 11 नवंबर 2023 को दोपहर 1 बचकर 57 मिनट पर इसका समापन होगा धन तेरस पर पूजा का शुब मुहूर्त शाम 6 बचकर 20 मिनट से शुरू होगा जो की रात 8 बचकर 20 मिनट तक रहेगा त्रयोदशी तिथी प्रारंभ नवंबर 2023 को दोपहर 12 बचकर 35 मिनट में शुरू होगा जो कि अगले दिन 11 नवंबर 2023 को एक बज कर 57 मिनट में समाप्त होगा दोस्तों धनतेरस पर खरीदारी का शुब समय है धनतेरस पर सोने चांदी और बरतन या घर का कोई भी सामान खरीदने का शुब मुहूर्थ है दोपहर दो बज कर 35 मिनट से शाम 6 बज कर 40 मिनट तक रहेगा अगर आप इस दिन खरीदारी नहीं कर पाते तो आप अगले दिन यानि 11 नवंबर को दोपहर एक बज कर 56 मिनट तक खरीदारी कर सकते हैं क्यूंकि धनतेरस अगले दिन दोपहर तक रहेगी दोस्तों आईए जानते हैं कि धनतेरस के दिन तुलसी के पौधे में क्या चीज बढ़ने से धन में हजार गुना वृद्धी होती है वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों आपसे छोटा सा निवेदन है कि वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और कमेंट बॉक्स में जैमा लक्ष्मी अवश्य लिखें जिससे मा लक्ष्मी का आशीरवाद आपको सदा प्राप्त हो दोस्तों भगवान श्री कृष्ण ने स्वयम की थी तुलसी की पूजा और बताया था यह रहस्य दोस्तों तुलसी का पौधा तो प्रत्येक हिंदू घर में होता है लेकिन बहुत कम लोग तुलसी के संबंध में शास्त्रों में बताये गए महत्वपूर्ण नियम नहीं जानते हैं तुलसी की पूजा कैसे करनी चाहिए तुलसी को जल कैसे देना चाहिए तुलसी के पास कौन सी वस्तुएं रखना शुब होता है, आदी कई महत्वपूर्ण नियमों का पालन करना आवश्यक होता है। इसके अलावा अगर आप धन तेरस के दिन तुलसी के नीचे यह एक चीज बांध देते हैं, तो आपको मा तुलसी का धेर सारा आशीरवाद मिलता है और आपके घर में मा लक्ष्मी का सदैव ही निवास रहता है। इस पौधे की पूजा करने से लाभ भी अवश्य मिलता है। लेकिन यदि आप तुलसी के घर में रखने के साथ ही धन तेरस के दिन या दिवाली के दिन उसके नीचे एक चीज बांध देते हैं, तो आपको तुलसी लगाने का कई गुना अधिक फल प्राप्त होता है। क्योंकि इसी चीज के बिना तुलसी अधूरी मानी जाती है। तुलसी को यह एक चीज संपूर्ण बनाती है। इसलिए शास्त्रों में इसका सबसे अधिक महत्व बताया गया है दोस्तों। भारत में ही नहीं, बलकि संसार के अधिकतर देशों में तुलसी को बहुत ही प्रयोग अवश्य किया जाता है। विश्णु पुराण में तुलसी को भगवान विश्णु की पत्नी कहा गया है। इसी कारण से तुलसी जगत जन्ननी है, तुलसी को समस्त देवी देवताओं से वर्दान प्राप्त है, जिससे तुलसी के पत्र को अमृत के गुणों से युक्त कहा गया है। जिस भी स्थान पर तुलसी का पौधा होता है, उसी स्थान पर ब्रह्मा विश्णु और महेश, यानि की तृदेव का निवास होता है, और तुलसी की पूजा करने से सभी पाप उसी प्रकार से नश्ठ हो जाते हैं, जैसे सूर्य के उदय होने पर रात प्रत्र के अंधकार नश्ठ हो जाता है। शास्त्रों के अनुसार, जिन घरों में तुलसी का पौधा सदैव ही हरा भरा रहता है, घर में सुख, शान्ति और सम्रिध्ध बनी रहती है। भगवान विश्णु की पूजा में और उन्हें चढ़ाये जाने वाले लोग भोग में तुलसी के पत्र अवश्य होने चाहिए, क्योंकि तुलसी पत्र के बिना भगवान विश्णु किसी भी प्रकार का भोग स्वीकार नहीं करते हैं। इसलिए प्रत्येग घर में तुलसी का पौधा अवश्य होना ही चाहिए। अगर आप घर में तुलसी है तो सुख, श चुन्री नहीं चड़ाते हैं, जिसके कारण उन्हें तुलसी लगाने का शुभ फल प्राप्त नहीं हो पाता है। चुन्री चड़ाते समय आपको यह बात ध्यान में रखनी चाहिए कि आप तुलसी को लाल रंग की चुन्री चरहाएं, लाल रंग का संबंध मंगल ग्रह से होता है। तुलसी पर बांध देते। ऐसा करना भी अशुभ होगा। तुलसी पर नई चुन्री बांधनी चाहिए। तुलसी पर चुन्री बांधने के लिए एकादशी और धन तेरस का दिन सर्वोत्तम होता है। आप किसी भी एकादशी या धन तेरस के दिन नई चुन्री लाकर उसे तुलसी के पौधे पर बांध दें। इससे आपको कई गुना अधिक फल प्राप्त होगा। तुलसी को बिना चुन्री के कभी न रखें। अगर चुन्री पुरानी हो जाए तो पुरानी चुन्री को एकादशी या धन तेरस के दिन ही बदलना चाहिए। दोस्तों तुलसी का विवाह भी आवश्यक करना चाहिए। इससे मनुष्य के सभी दुखों का अंत होता है और सांसारिक जीवन सुख मैं बीतता है। दोस्तों कुछ लोग जाने, अंजाने में तुलसी के पास ऐसी चीज़ें रख देते हैं जिससे तुलसी का अपमान होता है। उसी स्थान के आसपास ठूकने से घोर अनर्थ होता है। तुलसी के पास जल से भरा हुआ पात्र भी नहीं रखना चाहिए। तुल्सी के पौधे के पास दीपक जलाने के बाद दीपक को वहां से हटा देना चाहिए, क्योंकि तुल्सी के नीचे बुझा हुआ दीपक अशुभ माना जाता है, जिस स्थान पर भी तुल्सी का पौधा होता है। उसी स्थान को हमेशा ही स्वच रखना चाहिए, इसलिए नियमित रूप से तुलसी के पौधे के पास साफ सफाई का ध्यान रखें. तुलसी के पौधे में शिवलिंग और गणेश जी की प्रतिमा नहीं रखनी चाहिए. साथ ही तुलसी के गमले में अन्य किसी भी प्रकार क पौधा भी लगाना अशुब होता है। तुलसी के पौधे के पास कपड़े भी नहीं रखने चाहिए, अन्यथा का प्रयोग से गंदा पानी तुलसी के पौधे पर गिर सकता है। बाकी अन्य दिन नित्य बिना चूके तुलसी को सुबह जल देना चाहिए और शाम के समय दीपक जलाना चाहिए। अक्सर महिलाएं सनान के बाद अपने बाल खुले रखकर ही तुलसी को जल देती है, ऐसा करना गलत होता है। महिलाओं को हमेशा ही अपने बाल बांध कर माथे पर सिंदूर लगा कर ही तुलसी में जल देना चाहिए। इससे तुलसी का आशीरवाद प्राप्त होता है। घर में तुलसी का पौधा लगाते समय ध्यान रहे कि आप इसके लिए गंदी मिट्टी का उप्योग न करें। तुलसी के पौधे के लिए शमशान के अथवा गंदगी वाले स्थान की मिट्टी कभी उप्योग नहीं करनी चाहिए। इससे तुलसी मा रूट जाते हैं और सूखने लगती है। तुलसी का पौधा कभी गंदे स्थान पर नहीं लगाना चाहिए। जैसे नाली अथवा बाथरूम के पास तुलसी का पौधा कभी नहीं रखना चाहिए। अन्यता गंदा पानी तुलसी के पौधे में गिर सकता है जो बहुत ही अशुभ माना गया है घर में तुलसी का पौधा कभी सुखना नहीं चाहिए शास्त्रों में ऐसी मान्यता है कि तुलसी का पौधा सूखना अकाल मृत्यू की सूचना देता है घर में तुलसी का पौधा सूख जाए तो घर की सुक समरिध्य खत्म हो जाती है। सूखी हुई तुलसी में मा लक्ष्मी का वास नहीं होता है। साथ ही इस बात का खयाल रखें कि तुलसी में मकडी के जाले अत्वा कीडे नहीं लगनी चाहिए, ऐसे स्थान पर लक्षमी मावास नहीं करती, शास्त्रों के अनुसार मासिक धर्म के दौरान, महिलाओं को तुलसी के पौधे में पानी नहीं डालना चाहिए, और तुलसी को सपर्ष नहीं करना चाहिए, तुलसी को बिनासनान किये जल नहीं देना चाहिए, और पैर में चपल आदी पहन कर भी तुलसी को जल नहीं दें, तुलसी का जल देते समय ध्यान रहे, कि जल आपके पैरों पर न पड़े, इससे तुलसी का अपमान होता है, श्री कृष्ण क सामने लगाना चाहिए। इस से पूर्व अथवा उत्तर दिशा में लगाना सबसे अधिक शुब होता है। अगर तुलसी के गमले में दूसरे पौधे उग जाते हैं, तो उन्हें समय समय पर हटा देना चाहिए। अगर तुलसी के ही अन्य पौधे उगते हैं, तो ये पौधे दूसरों को दान में देने चाहिए। कहा जाता है कि जब घर में एक से अधिक तुलसी के पौधे अपने आप उगने लगते हैं, तो घर में साक्षात माता लक्षमी का आगमन होता है। तुलसी के पास कभी कांटेदार पौधे नहीं रखने चाहिए, ऐसे में तुलसी मा सूख जाती है, तुलसी के पास मरुस्थली पौधे रखना बेहद अशुभ माना जाता है, ऐसे पौधे से नकारात्मक उर्जा निकलती है। तुलसी के पास के पेड़ लगा देते हैं, तो आपको कई गुना अधिक लाभ प्राप्थ होगा। केले के पेड़ में भगवान विश्णु का वास होता है, इसे तुलसी के पास लगाने से घर में सुख समरिध्धी आती है। साथ ही जिस स्थान पर भगवान विश्णु का वास होता है, वहाँ पर मालक्ष्मी खुद चल कर आती है। दोस्तों आपको धन तेरस के दिन तुलसी के पौधे में शालिग्राम अवश्य रखना चाहिए, तुलसी के गमले में शालिग्राम रखने से तुलसी का और भी अधिक शुब प्रभाव आपको देखने को मिलेगा। शालिग्राम भगवान विश्णु का निराकार रूप माना जाता है। ये काले रंग का पत्थर होता है, जिसे विलक्षन मूल्यवान माना गया है। इसे अगर आप तुलसी के गमले में रखेंगे, तो आपके घर में संपूर्ण नकारात्मक उर्जा नश्ठ हो जाएगी मान्यता है कि शालिग्राम के अल्प मात्रा में स्वयम भी होता है। इसलिए अगर आप शालिग्राम तुलसी के पौधे में रखते हैं, भगवान विश्णु के साथ आपको मा लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होगी, आपके घर में कभी धन धान्ने की कमी नहीं रहेगी। पुराणों के अनुसार जिस घर में शालिग्राम होता है, बे घर तीर्थंकर तीरठ करने के समान श्रेष्ठ होता है। नित्य शालिग्राम के पूजन से सभी प्रकार के भौतिक सुखों की प्राप्ती होती है। यह स्वयम भू होने के कारण इसकी प्राण प्रतिष्ठा करने की आवश्यक्ता नहीं होती इसे अगर धन तेरस के दिन तुलसी के पास रख कर इसकी पूजा रोज की जाती है तो व्यक्ति को धन संबंधित कोई समस्या नहीं आती विश्णु पुराण के अनुसार मृत्यू के समय शालिग्राम के चरण सभी पापों से मुक्ति दिला जाता है वो मृत्यू के पश्चात बैकुंठ चला जाता है घर में केवल एक ही शालिग्राम की पूजा करनी चाहिए पुराणों में कहा गया है कि भगवान विश्णु की मूर्ति से कहीं ज्यादा उत्तम होता है शालिग्राम की पूजा करना शालिग्राम को चंदन लगा कर उस पर एक तुलसी का पत्ता रखना चाहिए, प्रतिदिन शालिग्राम को पंचा मृत से स्नान कराना चाहिए, ऐसा करने से सभी जन्मों के पाप नश्ठ हो जाते हैं, शालिग्राम सकारात्मक्ता का स्वास्थिक का प्रतीक होता है, इसलिए दोस्तों धन तेरस के दिन अगर आप इन नियमों का पालन नहीं कर सकते, तो तुलसी का पौधा घर में लगा कर तुलसी मा का अपमान भूल से भी न करें, इससे आपको विपरीत परिणाम भोगने पर सकते हैं, तो दोस्तों इस प्रकार से आप भी तुलसी के गमले में ये चीज़ें अवश्य रख करने के लिए हमारे चैनल प्राचीन ग्यान को सब्सक्राइब करना न भूले, और हाँ वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, आपके शेयर किसी के जीवन में खुशाली ला सकता है, और दोस्तों कमेंट बॉक्स में जयमान तुलसी जयमान लक्षमी अवश्य लिख स्वस्त रहे सुरक्षित रहे धन्यवाद